जब भी हम Programming सीखते हैं तो ज़्यादा ज़रूरी programming languages नहीं होती, बल्कि programming concepts होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, Programmer Cheema here. Programming concepts की दो किस्में होती हैं। एक वो किस्म जो आप देखते हैं, जो आप आउटपुट देखते हैं, जो कंप्यूटर जब आप कुछ लिखते हैं, कमांड वगैरह coding करते हैं और आप उसको रन करते हैं तो आप उसका विजुअली एक आउटपुट देखते हैं कि ये काम हुआ है, ठीक है। ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, ज़ाहिर है कि यही Programming है। जैसे कि फॉर लूप्स जो हैं, while loops, if condition, switch statement, जो भी Programming के अंदर आम तौर पर चीज़ें होती हैं वो सारी बेसिक चीज़ें हैं, उनको इस्तेमाल करना, उनको समझना, ये है Programming का कॉन्सेप्ट जो कि बहुत ज़रूरी है, ज़ाहिर है। और जो दूसरी programming concepts की किस्म है उसमें आप ये देखते हैं कि जब आप कोई स्टेटमेंट लिखते हैं, कोई coding में आप कुछ लिखते हैं, ठीक है, तो कंप्यूटर पीछे से क्या कर रहा है उस जुमले का। मिसाल के तौर पर आपने इंटीजर बनाया, एक इंटीजर लिखा कि int L apples is equal to ten, कुछ भी, ठीक है। तो अब कंप्यूटर या कंपाइलर उसका पीछे से क्या कर रहा है, और ये वो कॉन्सेप्ट है जो बहुत ज़रूरी है। इन पोशीदा कॉन्सेप्ट्स में हीप और स्टैक का डिफरेंस आ जाता है, इसमें आ जाता है वर्चुअल कीवर्ड पीछे से हैश टेबल्स बनाता है, क्या करता है हू नोज। और उसके बाद आ जाता है पॉइंटर्स अरेज का फ़र्क, रेफरेंसिंग कब होती है, कॉपिंग कब होती है, ये सारी जो चीज़ें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं। जाहिर है कि आप Programming तो कंप्यूटर पर ही कर रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप इन चीज़ों को अवॉइड नहीं कर सकते, आपको इनसे गुजरना पड़ेगा और आपको इनको सीखना पड़ेगा। और जब आप एक दफ़ा इन कॉन्सेप्ट्स को सीख जाते हैं कि कंप्यूटर आपकी स्टेटमेंट का पीछे से क्या कर रहा है और फिर आप उसका आउटपुट देखते हैं, ठीक है, दोनों कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट हैं। जब आप दोनों सीख जाते हैं तो फिर आप ज़्यादा माहिर Programmer बन जाते हैं, आपको ज़्यादा समझ आती है कि कंप्यूटर का ये तरीका है, ये रद्द अमल है काम करने का, और आप उस लिहाज से Programming कर पाते हैं। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें और खुश रहें। मिलते हैं अगली video में। अल्लाह हाफिज़।